हेलो दोस्तों, जय हिंद साथियों। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel N K pharmacy knowledge में, जहां आप पाते हैं दवाइयों से संबंधित अच्छी और संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस मेडिसिन रिव्यू के वीडियो में हम बात करेंगे एक टैबलेट के बारे में जो लीवर से संबंधित बीमारियों को ठीक करती है। और दोस्तों इस टैबलेट का नाम है Ursodeoxycholic acid और ये इस दवा का जेनरिक नाम है। इसके ब्रांड नेम के बारे में भी जानेंगे जिस नाम से आप जानते हैं और मार्केट में भी मिल जाती है। साथ ही इसके यूज़ को पूरी डिटेल से जानेंगे और यूज़ के सेक्शन में जानेंगे शराब पीने वाले व्यक्तियों के लिए ये इम्पोर्टेंट क्यों है। इसके अलावा इसके रूल्स लेने का सही तरीका क्या है, कुछ साइड इफ़ेक्ट और वीडियो के लास्ट में जानेंगे क्या-क्या सावधानी आपको रखनी है या कौन से वो मरीज हैं जो इस दवा को नहीं ले सकते। तो ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको Ursodeoxycholic acid के बारे में मिल सके। दोस्तों Ursodeoxycholic acid को ursodiol भी कहते हैं। ये हमारे बॉडी में लीवर द्वारा सेक्रीट होने वाले bile एसिड का ही एक पार्ट है जो cholesterol तथा फैट को डाइजेस्ट करने के लिए मदद करता है। जब हमारे शरीर में Ursodeoxycholic acid की कमी हो जाती है तब डॉक्टरों द्वारा यह टैबलेट फॉर्म में बाहर से दिया जाता है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले हम इस टैबलेट के ब्रांड नेम को जान लेते हैं जिससे कि हमें पता चल सके कि हम किस टैबलेट के बारे में बात कर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं मेरे पास ये Abbott कंपनी की जो Udiliv 300 mg tablet है। दोस्तों इसके अलावा Ursodeoxycholic acid के कुछ फेमस ब्रांड्स हैं जो मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन सी ब्रांड्स आपको आपके एरिया में मिल सकते हैं। तो दोस्तों इनमें आपको Udiliv 300 के अलावा भी कई और सारे ब्रांड्स आते हैं जिनमें सेम मेडिसिन सेम कंटेंट रहता है। तो कुछ फेमस ब्रांड्स हैं जिनके नाम मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें दोस्तों Hepakind 300 tablet, Ursol tablet, Ursofort tablet, Ursocol SR tablet, Ursokem tablet और भी कई अन्य टैबलेट के ब्रांड मार्केट में उपलब्ध हैं जिन्हें अलग-अलग फार्मेसी कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर्ड किया जाता है। और हो सकता है आपके एरिया में कोई अन्य ब्रांड मिले, क्योंकि जो ब्रांड होती है वह एरिया और डॉक्टर की चॉइस के अकॉर्डिंग अलग-अलग रहती है। और इसकी जो स्ट्रेंथ है वो 150 mg तथा 300 mg की अलग-अलग मात्रा में उपलब्ध है। और इस टैबलेट को आप मेडिकल स्टोर से तथा ऑनलाइन फार्मेसी से डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन पर आसानी से खरीद सकते हैं। दोस्तों अब इसके यूज़ के बारे में जान लेते हैं, क्या इसका यूज़ है, किन-किन बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है। यदि कोई व्यक्ति है जिसके Gallbladder में स्टोन है, जिसे हम पित्ताशय की पथरी भी कहते हैं, और वो जो पथरी है cholesterol के जमने के कारण हुई है, ऐसी स्थिति में डॉक्टरों द्वारा ये दवाई पेशेंट को प्रेस्क्राइब की जाती है और फ़ायदा भी करती है। यदि यह जो पथरी है कैल्शियम जमने के कारण हुई हो या इस पथरी की साइज़ बड़ी हो, तब टैबलेट कार्य नहीं करेगी। उस समय में आपको गाल ब्लैडर की सर्जरी करवानी पड़ेगी। और इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति है जो गाल ब्लैडर सर्जरी के लिए फिट नहीं है और उसकी इच्छा नहीं है, तब भी ये डॉक्टर द्वारा लंबे समय तक पेशेंट को दी जाती है और कंप्लीट तरह से ये स्टोन को डिज़ोल्व नहीं करती है। दोस्तों, Abbott कंपनी द्वारा मार्केट इन टैबलेट्स में आपको 15 टैबलेट्स की एक स्ट्रिप्स मिल जाती है, जो कि इस समय 10 टैबलेट्स मौजूद हैं और इसमें से 5 टैबलेट्स को यूज़ कर लिया गया है। और दोस्तों, अगर इसकी एमआरपी की बात करें तो, तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस पर जो एमआरपी मेंशन की गई है 631, मतलब कि ईजिली आपको ये 610 से लगा करके 620 रुपये की एमआरपी के साथ ईजिली किसी भी फार्मेसी स्टोर से मिल जाती है। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे जान लेते हैं इसका दूसरा अन्य यूज़। दूसरा जो यूज़ है, यदि किसी व्यक्ति का liver damage हो गया है, जब व्यक्ति ज़रूरत से ज़्यादा शराब पीते हैं तो उनमें लीवर का डैमेज बहुत ही ज़्यादा देखा गया है, लीवर में सूजन आ जाना बहुत ही ज़्यादा देखा गया है, तो ऐसी कंडीशन में भी ये टैबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और जो लीवर का डैमेज है दोस्तों, ज़रूरी नहीं है आपको शराब पीने से हो, जो व्यक्ति शराब नहीं पीते हैं कभी-कभी उनका लीवर भी डैमेज हो जाता है। और ये जो प्रोसेस है कई महीनों और कई सालों तक चलता है, उसके बाद जाकर लीवर डैमेज होता है, जिस कारण से व्यक्ति के पूरे शरीर में खुजली सी रहती है, उसको नींद नहीं आना, थकान रहना, उसका पेट बहुत ही ज़्यादा फूल जाना, साथ ही पैरों में सूजन आना, स्किन का पीला पड़ जाना, ये कुछ इसके लक्षण हैं। ऐसा उसको लगेगा तब ऐसी स्थिति में भी Ursodeoxycholic acid tablet doctor द्वारा पेशेंट को दी जाती है और इससे फ़ायदा भी मिलता है। और साथ ही इस टैबलेट का जो प्रयोग है फेफड़ों में तथा शरीर के कई अंगों में बाइल जो फ्लो है उसको बढ़ाने के लिए किया जाता है, जिससे कि वो बैक्टीरिया को मार सके और शरीर में जो फैट है, cholesterol है, उसे डाइजेस्ट कर सके। और यदि किसी व्यक्ति की weight loss surgery हुई है, मतलब उसका वजन कम करवाने के लिए उन्होंने कोई सर्जरी करवाई, ऑपरेशन करवाया, तब भी ऑपरेशन के बाद में यह टैबलेट डॉक्टर द्वारा लंबे समय तक पेशेंट को दी जाती है, जिससे कि जो bile flow है वो पूरे शरीर में रहे और cholesterol फैट का डाइजेशन होता रहे और पेशेंट को किसी कॉम्प्लिकेशन का सामना ना करना पड़े। और आप लोगों ने कई बार देखा होगा प्रेग्नेंट लेडी को भी ये टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है। वैसे तो कैटेगरी बी की ड्रग है प्रेगनेंसी में, लेकिन फिर भी ज़रूरत पड़ने पर ये प्रेस्क्राइब की जाती है। जब महिला को लीवर से जो बाइल एसिड है डिओडियम तक नहीं पहुंच पा रहा है, जो इंटेस्टाइन का अग्र पार्ट है वहाँ तक नहीं पहुंच पा रहा है, तब ऐसी स्थिति में महिला को भी स्किन में येलोनेस रहता है और खुजली सी होती है, तब ये टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रेगनेंसी में भी महिला को दी जाती है। इसके अलावा यदि कोई महिला है जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का लंबे समय से यूज़ कर रही है, तब भी उसमें ये सेम समस्या रहती है, जिस कारण से उसे ये दवा दी जाती है। कोई व्यक्ति है जो एंटीबायोटिक मेडिसिन का प्रयोग लंबे समय से कर रहा है, तब भी उसका जो बाइल एसिड है वो लीवर से डिओडियम तक नहीं पहुंच पाता है, तब भी उसे खुजली रहना, येलो स्टूल, डार्क यूरिन जैसी समस्या रहेगी, तब भी डॉक्टर ये Ursodeoxycholic acid पेशेंट को प्रेस्क्राइब करते हैं। साथ ही एक बीमारी है दोस्तों Jaundice, जिसे हम हिंदी में पीलिया कहते हैं। इस बीमारी में आपके पूरे शरीर की स्किन पीली पड़ जाती है, आपको यूरिन भी येलो आता है, स्टूल भी बहुत ज़्यादा येलो आएगा और शरीर में आपको थकान सी महसूस होगी। इसका भी एक ही कारण है, जो bile flow है आपका लीवर से डिओडियम तक नहीं हो पाता है, तो इसको ठीक करने के लिए भी Ursodeoxycholic acid पेशेंट को प्रेस्क्राइब की जाती है और उसे बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। अगर शॉर्ट में कहें तो लीवर से संबंधित किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए Ursodeoxycholic acid डॉक्टरों द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है। अब दोस्तों समझ लेते हैं कि इसे कैसे लेना है, how to take, और इसे हम डोज भी कह सकते हैं, कितनी मात्रा में लेनी चाहिए। वैसे तो इसकी जो डोज है डिपेंड ऑन पेशेंट और पेशेंट कंडीशन है, जैसी पेशेंट की स्थिति है उसके अनुसार ही दी जाती है। इसकी जो मैक्सिमम डोज है एडल्ट के लेवल में बता देता हूँ आपको, 15 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम पर डे के हिसाब से मैक्सिमम डोज रहती है। यदि कोई व्यक्ति 60 के किलोग्राम का है तो उसे 900 सौ M G ursodeoxycholic acid tablet दी जाएगी, इससे ज़्यादा एक दिन में नहीं दी जाएगी और इसे 2 से 4 पार्ट में करके अलग-अलग दे सकते हैं। और इसको यदि आप खाने के साथ लें या खाने के तुरंत बाद लें तब आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा करती है। और यदि इस टैबलेट आप ले रहे हैं और वो टैबलेट फिल्म कोटेड है तो उस टैबलेट को आप बिल्कुल भी तोड़ें नहीं, उसे क्रश नहीं करें, डोज एडजस्टमेंट के लिए आदि नहीं करें, क्योंकि फिल्म कोटेड इंटेस्टाइन में जाकर रिलीज़ होने के लिए बनाई गई है, उसे डायरेक्टली आप पानी के साथ निगल लें। और यदि ये टैबलेट अनकोटेड हो तो आप इसे इक्वली दो भागों में डिवाइड करके अपनी डोज एडजस्ट करके ले सकते हैं। और ये जो Ursodeoxycholic acid tablet है लंबे समय तक पेशेंट को दी जाती है, 3 से 4 महीने, 5 महीने या 6 महीने, और 6 महीने से ज़्यादा लगातार आप एक बार में नहीं लें, बीच में कुछ समय के लिए डॉक्टर द्वारा छुड़ाई जाती है और फिर उसको कंटिन्यू कराई जाती है। तो दोस्तों इसका लेने का ये तरीका था टैबलेट का, जिसे आप ध्यान रखें और यदि समझ नहीं आए तब अपने डॉक्टर से ज़रूर से कंसल्ट कर लें। लीवर की बहुत ही अच्छी दवा है, लेकिन फिर भी इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, जैसे कि अन्य ड्रग्स के होते हैं, इसलिए इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जान लेते हैं क्या-क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। ज़्यादातर जो साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं उनमें व्यक्ति को श्वास लेने में परेशानी होती है, व्यक्ति के चेहरे पर, होठ पर, जीभ पर या गले में सूजन आ जाती है और कई बार शरीर पर लाल लाल चकत्ते भी पड़ जाते हैं, दस्त लगने लगते हैं, साथ ही पेट में दर्द की शिकायत उसे रहती है। और कई व्यक्तियों में खूब सारे ऐसे अनवांटेड इफ़ेक्ट देखे गए हैं जो उसको मिलते हैं। यदि ऐसा आपको लगे तो तुरंत इस दवा का सेवन बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिलें, जिससे फर्दर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। और दोस्तों यदि आप ये टैबलेट ले रहे हैं तो आपको विशेष तौर से एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप एंटासिड प्रिपरेशंस का प्रयोग नहीं करें, एंटासिड सिरप या एंटासिड टैबलेट का प्रयोग नहीं करें। अगर ये आप लेंगे तो Ursodeoxycholic acid tablet dissolve नहीं हो पाएगी और उस आपको डिज़ायर इफेक्ट नहीं मिल पाएगा। कौन सी ऐसी स्थिति होती है जब ये टैबलेट डॉक्टर्स द्वारा प्रेस्क्राइब नहीं की जाती है? चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे जानते हैं कुछ वार्निंग्स एंड प्रिकॉशंस के बारे में। यदि किसी व्यक्ति को बिलियरी जो ट्रैक्ट है उसमें ब्लॉकेज है तब ये टैबलेट नहीं ली जाती है। यदि बड़ी आंत में सूजन या छोटी आंत में सूजन है तब इस यह दवा नहीं ली जाती है। गाल ब्लैडर प्रॉपर रूप से यदि कार्य नहीं कर रहा है, साथ ही गाल ब्लैडर में कैल्शियम का डिपोजिशन है, मतलब कि कैल्शियम के जमने के कारण उसको पथरी हुई है, तब ये टैबलेट ना तो दी जाती है और दी जाए तो ये अपना कार्य नहीं करेगी। यदि किसी व्यक्ति को पेप्टिक अल्सर है, मतलब पेट में छाले हैं, तब भी ये दवा नहीं दी जाएगी। और गर्भ निरोधक गोलियां यदि कोई महिला खा रही है तब इसके बारे में डॉक्टर को अवश्य ही बताएं, जिससे कि आपको ये टैबलेट ना देकर डॉक्टर कोई अन्य टैबलेट प्रेस्क्राइब करें। और जो भी पेशेंट अपने डॉक्टर के बारे में बताने के लिए जाते हैं तब अपनी मेडिसिन हिस्ट्री होती है उसे आप अपने डॉक्टर के साथ ज़रूरी शेयर करें, जिससे कि वह आपको जो डोज दवा का जो सही तरीका है लेने का, या दवा सूट नहीं कर रही है तो कोई दूसरी दवा आपको प्रेस्क्राइब कर सकें। इसलिए मेडिसिन हिस्ट्री अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दें, जिससे किसी भी तरह की परेशानी आपको ना हो। तो दोस्तों ऑल ओवर सभी जानकारी इस टैबलेट के बारे में मैंने आपको बता दी है। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर दें। दोस्तों मिलते हैं आपसे हमारी अगली वीडियो में इसी तरह की नई दवाई की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, जय हिंद, धन्यवाद।